ओम भगवते वासुदेवाय नमः। 10 जनवरी को पूर्णिमा का जो दिन है, उस समय अगर आप तुलसी के ऊपर यह एक चीज़ आप चढ़ा देते हैं तो हमेशा हमेशा के लिए आपके घर में धन की बारिश होगी, आपके ऊपर कोई भी संकट होगा वो टल जाएगा। आप कोई भी काम कीजिएगा वो सौ परसेंट सफल होगा। आप धनवान हो जाइएगा। माँ लक्ष्मी की कृपा आपके ऊपर सदा बनी रहेगी, भगवान विष्णु की कृपा आपके ऊपर सदा बनी रहेगी। अगर तुलसी जी की पूजा करते हैं पूर्णिमा के दिन तो आपके ऊपर धन की बारिश होगी, आपको सभी संकटों से छुटकारा मिलेगा। अगर पूर्णिमा के दिन 10 जनवरी पूर्णिमा के दिन आप तुलसी जी की पूजा करते हैं और यह एक उपाय कर देते हैं तो आप हमेशा हमेशा के लिए धनवान हो जाइएगा। आपके ऊपर माँ लक्ष्मी धन की बारिश करेंगी। यह एक बहुत ही अचूक शक्तिशाली ये उपाय है जो पूर्णिमा के दिन ही करने पर ये शक्तिशाली उपाय काम करती है। अगर आप माँ लक्ष्मी की अगर सच्चे भक्त हैं, भगवान विष्णु की सच्चे भक्त हैं, तो इस वीडियो को एक बार ज़रूर लाइक कीजिए और नीचे कमेंट बॉक्स में श्री सीताराम लिख कर ज़रूर भेजें और इस वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिए। जितने भी मेरे भक्त हैं उनको 10 जनवरी पूर्णिमा के दिन दिया का जो दीपक होता है उसका दान करना चाहिए। मंदिरों में, तालाबों में, हर जगह जहाँ पे अस्थाई जो पूजनीय स्थान होता है वहाँ पे आपको दीपक का दान करना चाहिए। अगर आप मेरी चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि इस प्रकार के जितने भी वीडियो बनाएंगे वो सबसे पहले आप ही के पास में जाएगा। अगर 10 जनवरी के पूर्णिमा के दिन आप तुलसी जी के ऊपर आप एक दीपक जलाते हैं और उस दीपक जलाते समय आप श्री हरि का ओम भगवते वासुदेवाय नमः इस मंत्रों का जाप करते हैं तो आपके ऊपर हमेशा हमेशा के लिए श्री हरि विष्णु जी का, माँ लक्ष्मी का और साथ ही हनुमान जी का हमेशा आपकी कृपा बनी रहेगी। आपके ऊपर धन की बारिश होगी, आपके ऊपर जितने भी संकटें होगी सब टल जाएंगी।
तो ध्यान में रखिए, 10 जनवरी के दिन आपको पूर्णिमा के दिन यह अचूक उपाय करना है। आपको पूजनीय स्थानों पे, मंदिरों में, अपने घरों में और साथ ही साथ तुलसी जी के ऊपर आपको एक दीपक जलाना है। जो मिट्टी का दीपक होता है उसमें करू तेल रख करके आपको दीपक जलाना है। माना जाता है कि पूर्णिमा के दिन जितने भी अगर भक्ति भाव से अगर विष्णु जी की पूजा करते हैं तो विष्णु जी आपके ऊपर प्रसन्न हो जाते हैं। और ये भी कहा जाता है कि बिना तुलसी जी की पूजा किए हुए पूर्णिमा के दिन विष्णु जी की पूजा पूर्ण नहीं मानी जाती है। इसलिए आपको तुलसी जी की पूजा जरूर करनी चाहिए। साथ ही साथ ओम भगवते वासुदेवाय नमः का मंत्रों का जाप आपको करना चाहिए, जिससे कि आपके ऊपर श्री हरि एकदम प्रसन्न हो जाएंगे, आपके ऊपर माँ लक्ष्मी प्रसन्न हो जाएंगी और धन की बारिश कर देंगी। साथ ही आपके ऊपर आने वाली जितने भी संकटें होंगी वो सब दूर हो जाएंगी। अगर आप विष्णु भगवान के सच्चे भक्त हैं, माँ लक्ष्मी के सच्चे भक्त हैं, तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और शेयर ज़रूर कीजिए और हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, ताकि हम जितने भी वीडियो बनाएंगे वो सबसे पहले आप ही के पास में जाएगा। ओम भगवते वासुदेवाय नमः।